Hello friends, welcome to study with Neelam. राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्या ये टॉपिक आप लोगों के लिए एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जो स्टूडेंट पीएससी या यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन्हें एक ओवरव्यू पता होना चाहिए। और आप लोगों को जो यूपीएससी और एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उन्हें एक सजेशन देना चाहूँगी। मैंने टेलीग्राम जो चैनल है उस पर इसकी पीडीएफ भी डाली है। इस पीडीएफ से अगर आप सिर्फ मात्र 108 पेज हैं, आपको लगेगा मैडम सिर्फ मात्र 108 पेजेस बोल रही हैं, क्योंकि जब आप इस शॉर्ट वीडियो को देख लेंगे जो मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर रही हूँ, इसमें वो इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने के बाद जब आप उस पीडीएफ को पढ़ेंगे तो आपका पूरा ध्यान उन्हीं पॉइंट्स पर जाएगा। और हमें थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए कि हम मेंस में लिखेंगे क्या, वो यूपीएससी हो चाहे एमपीपीएससी हो, आपको लिखना तो पड़ेगा ना एग्जाम्स में, मेंस में, मेंस ऐसे क्लियर नहीं होगा। तो आप लोग उसको और अच्छे से पढ़ लीजिएगा ताकि आपका यहाँ पर जो आप अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करेंगे उससे आपके पास थॉट डेवलप हो जाए। क्योंकि अगर आप सिर्फ जो ये वीडियो में है उसी के बेस पर चलेंगे तो इससे आपका प्री निकलेगा, मेंस नहीं निकल पाएगा। ओके, चलिए तो शुरू करते हैं हम आज का लेक्चर। हमारा आज का लेक्चर है न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 पर। ओके फ्रेंड्स, तो ये रिलीज कब हुई? 2020 की जो पॉलिसी आई है इसको रिलीज किया गया है 29 जुलाई 2020 को। कब रिलीज किया गया? 29 जुलाई 2020 को इसे रिलीज किया गया, मतलब पब्लिक डोमेन में ये आ गई है। ओके, बन गई है, ये मंजूरी मिल गई है केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा। कब मिली? तो ये डेट याद रखिए 29 जुलाई 2020 को। मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा एक ओवरव्यू देना चाहती हूँ कि कब कब कौन कौन सी पॉलिसी बनी। देखिए, पहली बार उन्नीस सौ पचासी में जो हमारा बदला गया है, क्या नाम बदला गया है? एचआरडी मिनिस्ट्री का, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का जो नाम बदला गया मंत्रालय का, उसका उन्नीस सौ पचासी में नाम क्या था? एचआरडी मिनिस्ट्री था। ठीक है, उन्नीस सौ पचासी में इस नाम को, इससे पहले ये क्या था? शिक्षा मंत्रालय था, और उन्नीस सौ पचासी में से क्या कर दिया गया? एचआरडी मिनिस्ट्री कर दिया गया। तो इसी नाम को वापस से क्या किया गया उन्नीस सौ पचासी के बाद 2020 में फिर से शिक्षा मंत्रालय इसका नाम कर दिया गया। तो आपको ये पॉइंट ध्यान में रखना है, ओके, कि वर्तमान में किस मंत्रालय का नाम बदला गया है। तो शिक्षा मंत्रालय किसका नाम कर दिया गया? मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम कर दिया गया। इसके मंत्री कौन है? तो रमेश निशंक पोखरियाल हैं। इन्हें आप याद रखिएगा क्योंकि इन्हीं के कार्यकाल में दोबारा इस मंत्रालय का नाम चेंज हुआ है। ओके, तो ये ईयर भी आप अच्छे से याद रखिएगा। देखिए, ये हमारे भारत की स्वतंत्रता के बाद तीसरी राष्ट्र एजुकेशन पॉलिसी है। ठीक है, इससे पहले दो कब कब आई? पहली आई थी इससे पहले जो स्वतंत्रता के बाद आई थी वो थी 1968 में, पहली 1968 में और दूसरी थी 1986 में। 1968 और 1986 ठीक है, ये इंदिरा गांधी जी के समय आई थी और ये आई थी राजीव गांधी जी के समय। 1992 में इसी नीति में 1986 वाली में कुछ परिवर्तन किए गए, तो ये सुधारों के साथ फिर से लागू की गई थी 1986 की। ओके, लेकिन इन दोनों नीतियों के बाद एक लंबा समय रहा जो राष्ट्रीय शिक्षा को किस दिशा में लेकर जाएं, वो वर्तमान में विश्व स्तर पर जो नवीन शिक्षा प्रणालियां हैं कैसे उसमें जो देश के लोग हैं एक अच्छा संसाधन बन सके, शिक्षा का स्तर ऐसा हो कि लोगों को रोजगार भी प्रदान हो सके, ना कि वो रट्टा प्रणाली पर आधारित हो। तो हम लोग ये सब चीज़ें फेस कर रहे थे और एक अच्छा ह्यूमन रिसोर्स डेवलप नहीं कर पा रहे थे। ओके, थोड़ा सा हिस्ट्री देख लीजिए आप। सबसे पहले 1835 में मैकाले की शिक्षा नीति आई थी। कब आई थी? 1835 में मैकाले की शिक्षा नीति आई थी। और इस शिक्षा नीति का एक पॉइंट याद रखिएगा, इसमें किसी तरीके का कोई भेदभाव ना कर कर सबके लिए एक जैसी शिक्षा नीति लेकर आई थी। और इसमें किस पर जोर दिया गया था? अंग्रेजी भाषा पर, ना कि हिंदी पर। और इसमें क्या कहा गया था कि भारतीयों की जो शरीर है वो तो क्या होगा, भारतीय होगा, लेकिन अंदर से आत्मा क्या होगी, अंग्रेजी होगी या अंग्रेजों के जैसी ही होगी। ओके, अदर ऑप्शन देख लेते हैं। 1964 में, 1964 में कोठारी कमीशन लागू किया गया। 1964 में मतलब लागू किया गया कि कोठारी कमीशन की जो सिफारिशें थी वो, ओके, इन कोठारी कमीशन की जो सिफारिशें थी इन्हें स्कूल्स कॉलेजेस जो हमारी कार्यप्रणाली है उसमें 1968 में कार्यरूप दिया गया था। इसमें क्या कहा गया कोठारी कमीशन ने 1964 में, इसमें कहा कि भाषा, विज्ञान, कृषि तंत्र पर विशेष जोर दिया गया, भाषा, विज्ञान और कृषि तंत्र पर, तथा जो जीडीपी है उसका कितने प्रतिशत खर्च करने का प्रावधान किया गया। बोला तो गया कि 6% खर्च होना चाहिए, ओके, 6 से लेके 3% के मध्य खर्च होना चाहिए, लेकिन हुआ कितना, 2.7% समथिंग ही हम हमारी जीडीपी का खर्च कर पाए थे, इससे अधिक खर्च नहीं हुआ। ठीक है, जिससे क्या रहा, हमारी शिक्षा व्यवस्था पिछड़ती गई। और एक आज हमारे पास ऐसी यंग जनरेशन है जो यंग तो है लेकिन वो इतना अच्छा रिसोर्स नहीं है जो भारत के डेवलपमेंट में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती थी। और इस यही सब घूम फिर के क्या आता है, बेरोजगारी की दिशा हमारे यहाँ बढ़ती जाती है, जिससे अपराध भी पनपते जाते हैं। मतलब जब आपको शिक्षा अच्छी मिलेगी तो आप एक अच्छे ह्यूमन रिसोर्स बनेंगे, एक अच्छे नागरिक बनेंगे, एक जिम्मेदार नागरिक बनेंगे, आपके दिमाग में नए नए इनोवेटिव आइडियाज आएंगे। तो ये इन सब का फायदा देश को ही होगा। ठीक है, और बहुत सारी समस्याएं इससे जो कनेक्टेड होती हैं वो देश को फेस नहीं करनी पड़ती। ओके, विश्व को देख लेते हैं तो दुनिया में कौन सबसे ज़्यादा खर्च करता है एजुकेशन पर? जीडीपी के according, GDP gross domestic product के अकॉर्डिंग सर्वाधिक खर्च करता है पहले स्थान पर भूटान। भूटान करता है अपनी अर्थव्यवस्था का साढ़े सात percent, seven point five percent Bhutan करता है। भूटान के बाद दूसरे स्थान पर आता है जिम्बाब्वे। कौन आता है? जिम्बाब्वे। और तीसरे स्थान पर आता है स्वीडन। ठीक है, तो ये तीन देश आप याद रखिएगा, सबसे ज्यादा भूटान, फिर जिम्बाब्वे, देन स्वीडन। ओके, ये कितने करते हैं? Seven point five percent. Seven percent something कौन करता है खर्च? तो सेवन परसेंट में आता है कोस्टारिका और फिनलैंड। कोस्टारिका और फिनलैंड सात परसेंट तक खर्च करते हैं अपनी जीडीपी का। छह परसेंट तक खर्च करने में आते हैं किर्गिस्तान, साउथ अफ्रीका और ब्राजील। छह परसेंट तक खर्च करते हैं साउथ अफ्रीका, ब्राजील और किर्गिस्तान। 5.5 परसेंट तक खर्च करते हैं यूके, नीदरलैंड और फिलिस्तीन। और 5 परसेंट तक खर्च करते हैं अपनी अर्थव्यवस्था में USA, Korea, Mongolia, Kenya, Malaysia आदि देश। ओके, और भारत इन सब में कहीं भी नहीं आ रहा है। ठीक है, भारत कहाँ आ रहा है? 2.7 परसेंट। तो आप इस जो आंकड़ा मैंने बताया ये याद करने लायक नहीं है, पहला याद कीजिएगा, लेकिन आप इसे समझ सकते हो कि हमारे यहाँ पर जीडीपी का कितना कम परसेंटेज शिक्षा पर खर्च किया जाता है, जिसका जो नतीजा था कि हमें एक नई एजुकेशन पॉलिसी की आवश्यकता पड़ी। ओके, बजट के 10 प्रतिशत के स्थान पर 20 प्रतिशत खर्च किया जाना चाहिए। किसमें? अब जो 10 प्रतिशत खर्च हो रहा है इसका अब क्या होगा? 20 प्रतिशत खर्च किया जाएगा 2020 की पॉलिसी के अनुसार। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। मई 2016 में नई शिक्षा नीति के विकास के प्रारूप के लिए समिति गठित की गई थी। इसके अध्यक्ष कौन थे? स्वर्गीय टी एस आर सुब्रमण्यम। ओके, इनका निधन हो गया। फिर जून 2017 में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के प्रारूप के लिए समिति का गठन किया गया और इसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर के कस्तूरी रंगन को चुना गया और उन्हीं की सिफारिश पर आज ये नीति बनकर तैयार हुई है। 31 मई को इन्होंने रिपोर्ट सौंप दी थी सरकार को और सरकार ने उसे पब्लिश लागू कब करना शुरू करा? 29 जुलाई 2020 को। इस रिपोर्ट को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने क्या दे दी? मंजूरी दे दी। ओके, इसे शॉर्ट में बोलते हैं NEP, national education policy 2020। यह नीति सशक्त विकास लक्ष्य जो 17 यूएनओ के विकास लक्ष्य हैं, ओके, जिन्हें हमें प्राप्त करना है दो हजार पैंतीस तक। ओके, 2035 तक प्राप्त करना, उसमें एक शिक्षा बहुत बड़ा लक्ष्य है भारत जैसे विकासशील देश के लिए। तो जो हमारी नई नीति है ये हमें इस सशक्त विकास लक्ष्य को प्राप्त करने में महत्वपूर्ण सहायता करेगी। सभी स्तर पर स्कूली शिक्षा के लिए सार्वभौमिकता सुनिश्चित की गई है। मतलब क्या होना चाहिए, स्कूली मतलब सभी स्तर पर, नाइन्थ हो टेंथ हो, मतलब पूरे और सभी राज्यों में क्या हो, शिक्षा की प्रणाली एक जैसी हो। ओके, सार्वभौमिकता पाई जाए यूनिवर्सिटी यूनिवर्सल लेवल पर एक जैसा होना चाहिए। नई शिक्षा नीति में उन दो करोड़ स्कूल छोड़ चुके बच्चों को वापस लाने का लक्ष्य रखा गया है जिन्होंने स्कूल बीच में ही छोड़ चुके हैं। ओके, कक्षा नौ से बारह तक अब कोई भी स्ट्रीम सिस्टम नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि ना आप कॉमर्स, बीए, बीएससी, ठीक है, कंप्यूटर साइंस, जो भी कुछ आप लेते थे स्ट्रीम्स, अब उसका कोई सिस्टम नहीं रहेगा। जो आपका इंटरेस्ट है, आपको जाना है डिजिटल एजुकेशन या कोडिंग डिकोडिंग में जाना है, ओके, या आपको रिसर्च करनी है जलवायु परिवर्तन पर या पर्यावरण के क्षेत्र में जाना है या आपको इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में जाना है, तो आप कोई भी अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं। क्या होता था कई बार कि अगर आपने ट्वेल्थ में कॉमर्स लिया है तो फिर आपको लास्ट में जाके, जैसे आपने आपका मन हुआ कि फर्स्ट ईयर में आप बीएससी ले लें, तो वो चीज़ नहीं होती थी, ठीक है। आपको कॉमर्स वाले स्टूडेंट को क्या करना पड़ता था, मजबूरी में बीए ही करना पड़ता था, और बीए वाला जो स्टूडेंट है वो कॉमर्स नहीं ले सकता था, वो बीएससी नहीं कर सकता था। अब ये प्रावधान खत्म हो गया है, अब आप इसे कोई सा भी स्ट्रीम चेंज कर सकते हैं। नौवीं से बारहवीं तक की परीक्षाएँ अब सेमेस्टर सिस्टम पर आधारित होंगी। जो एनुअली एग्जाम होते थे आपके, वो अब नहीं होंगे। कैसे होंगे? सिक्स monthly होंगे, सेमेस्टर बेस्ड होंगे। National curriculum and pedagogical framework for early childhood care and education, इस सिस्टम के माध्यम से जो हमारी प्राइमरी एजुकेशन होगी उसके लिए क्या तैयार किया जाएगा, करिकुलम तैयार किया जाएगा, सिलेबस तैयार किया जाएगा कि किस तरीके का सिलेबस प्रोवाइड किया जाए। Okay, national mission on fundamental literacy and numeracy स्थापित किया जाएगा कि भाई किस तरीके का फंडामेंटल लिटरेसी मतलब कौन कौन से की पॉइंट है जो बेसिक रूप से विश्व स्तर पर सभी स्कूलों में पढ़ाए जाते हैं और भारत की जो ज़रूरतें हैं उसके अनुसार यहाँ के जो शिक्षा व्यवस्था उसमें भी उन्हें ढालना चाहिए। स्टैंडर्ड सेटिंग निकाय के तौर पर परख, परख नेशनल असेसमेंट सेंटर स्थापित किया जाएगा। यहाँ परख आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, performance assessments review and analysis of knowledge for holistic development. आपके जो मार्क्स रहेंगे कि भाई 400, 450 या 500, इसमें से सिर्फ मार्क्स लेकर आने से ही आपका असेसमेंट नहीं होगा। आपका जो आंतरिक व्यवहार है, जो आपका इंटरव्यू लिया जाए तो उसमें आपके क्या बाहरी गुण हैं, क्या आंतरिक गुण हैं, ठीक है, आप कला के क्षेत्र में क्या परफॉर्मेंस करते हो, तो उसमें क्या होगा, आपका एक होलिस्टिक व्यू अपनाया जाएगा। ओके, 360 जो एंगल है उससे आपको देखा जाएगा और उसी के आधार पर आपकी असेसमेंट रिपोर्ट तैयार की जाएगी। ओके, वोकेशनल शिक्षा या व्यावसायिक शिक्षा सहित उच्च शिक्षा में ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को, सकल नामांकन अनुपात को 2018 के छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत से बढ़ाकर 2035 तक कितना करना है? 50 प्रतिशत तक करना है। उच्च शिक्षा में इनरोलमेंट जो होता है ग्रोथ, उसे बढ़ाना है। कितने प्रतिशत तक करना है? पचास प्रतिशत तक, क्योंकि आपको पता है जनरली बच्चे ग्रेजुएशन करते हैं और फिर छोड़ देते हैं एजुकेशन बीच में ही। उन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं होता कि वो पीएचडी करें, एमफिल करें या किसी विशेष पेपर पर रिसर्च करके उसके बारे में कुछ नई खोज करें, तो इसको बढ़ावा दिया जाएगा रिसर्च को। उच्च शिक्षा संस्थानों में 3.5 करोड़ नई सीटें बनाई जाएँगी। आप लोगों ने देखा होगा मेडिकल हो या फिर कोई भी आईआईटी हो, आईआईएम हो, इनमें क्या दिक्कत आती है? सीट्स की प्रॉब्लम आती है। तो इन सीट्स की संख्या बढ़ाई जाएगी, साढ़े तीन करोड़ तक किया जाएगा। उच्च स्तर पर शोध संस्कृति और शोध क्षमता निर्मित करने के लिए राष्ट्रीय शोध फाउंडेशन का गठन किया जाएगा। ओके, एक नेशनल शोध फाउंडेशन होगा जो क्या करेगा, शोध की संस्कृति मतलब रिसर्च को बढ़ावा दिया जाए और रिसर्च में जो जो इक्विपमेंट, जो जो संसाधन होते हैं उनको क्या किया जाए, प्रोवाइड किया जाए। ओके, चलिए तो अब MCQs के फॉर्म में हम सॉल्व करते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नया नाम क्या रखा गया है? तो क्या होगा, शिक्षा मंत्रालय होगा इसका नया नाम। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 स्वतंत्र भारत की अब तक की कौन सी शिक्षा नीति है? तो ये कौन सी है? तृतीय है। दो कब कब आ गई हैं? एक आई थी 1968 में, इसे ये थी हमारी प्रथम शिक्षा नीति। ओके, और दूसरी आई थी 1986 में राजीव गांधी के शासनकाल में, ये थी हमारी दूसरी शिक्षा नीति। और अब आई है 2020 में हमारी तीसरी शिक्षा नीति। नवीन शिक्षा नीति के तहत देश में शिक्षा पर जीडीपी का कितने प्रतिशत खर्च करने का प्रावधान है? तो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पर छह परसेंट। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, जो स्टूडेंट फैक्चुअल जैसे स्ट्रेट सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, तो वो लोग इसे याद रखें कि छह प्रतिशत खर्च करने का प्रावधान राष्ट्रीय शिक्षा नीति में रखा गया है। निम्न में से नवीन राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार पांचवी कक्षा तक स्कूल भाषा का माध्यम क्या होगा? तो क्या होगा? मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा इसका माध्यम होगा। ये है इस नीति का प्रावधान। और राज्यों से ये रिक्वेस्ट की गई है, ये सलाह दी गई है कि अगर आठवीं कक्षा तक भी मातृभाषा ही माध्यम रहे तो अच्छा होगा। ओके, क्योंकि हमेशा याद रखिए आप कोई भी भाषा तभी सीख सकते हैं जब आपको आपकी मातृभाषा बहुत अच्छे से आती हो। ओके, तो ये आपको याद रखना है, पांचवी कक्षा तक किस भाषा में माध्यम रहेगा, तो मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में ही एजुकेशन दी जाएगी। नवीन शिक्षा नीति के अनुसार टेन प्लस टू फॉर्मेट को खत्म करके निम्न में से कौन सी व्यवस्था को लागू किया जाएगा? तो ये व्यवस्था होगी आपकी five plus three plus three plus four. Okay, तो ये व्यवस्था क्या होगी? देखिए ये होगी प्री अर्ली क्लास, जो तो पाँच साल रहेगा, इसमें से रहेंगे आपके जो दो, एक से दो क्लास, मतलब जो दो होंगे, ये होता है नर्सरी, प्राइमरी, ओके। तो ये तीन साल जो होगा वो आपकी प्री स्कूलिंग होगी, प्री स्कूलिंग, और इसमें से जो फोर्थ ईयर होगा आपका वो फर्स्ट क्लास, और जो फिफ्थ ईयर होगा वो होगा सेकंड क्लास, ओके। तो तीन साल आपकी प्री स्कूलिंग चलेगी और फिर आपकी फर्स्ट क्लास प्रारंभ होगी, और इस तरीके से ये आपका क्या कंप्लीट होगा, पहला फाइव ईयर का कंप्लीट होगा। फिर थ्री इयर्स, अब इसमें एज भी डिसाइड की गई है, जो फाइव ईयर का प्लान होगा पहले तीन साल का प्री स्कूलिंग और फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास, इसमें एज कितनी होनी चाहिए आपकी, तो ये एज होगी आपकी थ्री से एट इयर्स की आपकी एज होनी चाहिए, ओके। जो स्टूडेंट है उसकी क्या होता है, जनरली आजकल तीन से चार साल के बच्चे होते हैं और इनसे स्कूलों में प्री स्कूल्स में डाल दिया जाता है, जिस बच्चों पर क्या होता है अननेसेसरी बर्डन बढ़ता है। तो इसमें एज को भी मेंशन किया गया है और क्लास को भी, ठीक है। फिर जो सेकंड थ्री रहेगा, इस थ्री में जो एज रहेगी वो रहेगी आपकी आठ से ग्यारह, ओके, और क्लास होनी चाहिए आपकी थ्री से फाइव, ओके, क्लास थ्री से फाइव तक चलेगा ये। फिर जो तीसरा होगा आपका, ये रहेगा आपके लिए ग्यारह से चौदह वर्ष की एज, और ये यहाँ से आपकी क्लास शुरू होगी सिक्स से एट क्लास तक, ओके। और जो फोर्थ आपकी सिस्टम रहेगा, इस फोर्थ सिस्टम में आपकी एज होनी चाहिए चौदह से अठारह, ओके, और क्लास रहेगी आपकी nine to twelve, okay. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर ओपन स्कूल सिस्टम भी रखा गया है। ओपन स्कूल सिस्टम का मतलब ये होगा, अगर कोई बच्चा पढ़ाई के दौरान ही क्या होता है, बहुत सारी सामाजिक परेशानियां, घरेलू परेशानियां ऐसी होती हैं जिससे बच्चों को स्कूलिंग छोड़नी पड़ती है। तो क्या किया गया है इस नई व्यवस्था में, नई नीति में, कि अगर नाइन्थ क्लास में पढ़ते पढ़ते आपने क्या कर दिया, क्लास छोड़ दी है, ओके, तो उसके बाद आप नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ के लिए ओपन स्कूल के माध्यम से परीक्षा दे सकते हैं और आपकी शिक्षा वहीं से वापस से प्रारंभ हो जाएगी, ओके। तो ये व्यवस्था सभी में लागू की जाएगी। यहाँ पर मैंने आपके लिए ये रख दिया है, तो ये आप लोग जब पीडीएफ फाइल लेंगे तो उसमें और अच्छे से पढ़ लीजिएगा ताकि आपको ये फॉर्मेट बिल्कुल क्लियर कट याद हो जाए, ओके। ये रहेगा आपसे system three five plus three plus three plus four. नवीन राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत वोकेशनल कोर्स या व्यावसायिक पाठ्यक्रम किस कक्षा से प्रारंभ होगा? तो ये प्रारंभ हो जाएगा आपका कक्षा छः से। देखिए कक्षा छः से अभी मैंने बताया कि 11 से 14 वर्ष की एज होगी, और आप जानते हैं आजकल के जो बच्चे होते हैं एडवांस माइंड के होते हैं, वो लोग इस एज में सोचने लगते हैं कि उन्हें आगे चलकर क्या करना है। कुछ बच्चों को पता है कि भाई उन्हें आईएएस बनना है, कुछ बच्चों को पता है कि उन्हें इंजीनियर बनना है, कुछ को पता है कि उन्हें सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, मतलब अलग-अलग स्ट्रीम सभी की क्लियर हो जाती है। तो वो इस समय ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप अपनी स्कूलिंग ही कंप्लीट करो, यहाँ से व्यावसायिक पाठ्यक्रम प्रारंभ हो जाएगा और यहाँ इस एज में जाकर कक्षा छः से वो अपनी पसंद के वोकेशनल कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, बच्चों में व्यावसायिकता की भावना बढ़ेगी और देश में जो शिक्षा प्रणाली वो कैसी बनेगी, रोजगार उन्मुखी बनेगी और जिससे होलिस्टिक डेवलपमेंट भी बच्चों का होगा। ओके, याद रखिएगा कक्षा छः से। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत किस वर्ष तक लक्ष्य रखा गया है कि प्रत्येक बच्चे को शिक्षा प्राप्त हो जाए? तो ये लक्ष्य रखा गया है 2030 तक सभी बच्चों को क्या हो जानी चाहिए, शिक्षा प्राप्त हो जाना चाहिए। ओके, तो ये आप बिल्कुल मत भूलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये लक्ष्य वाले जो टारगेट वाले क्वेश्चंस होते हैं कि किस ईयर में टारगेट कंप्लीट करने का लक्ष्य रखा गया है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। प्रत्येक बच्चे को शिक्षा प्राप्त हो जाए, तो अभी देश के पास है दस वर्ष और दस वर्ष में हम ये लक्ष्य प्राप्त कर लेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में निम्न में से किन क्षेत्रों को छोड़कर बाकी उच्च शिक्षा के लिए higher education commission of India बनाया जाएगा? तो ये दो क्षेत्र छोड़ दिए जाएँगे, मेडिकल और लॉ। इनके लिए अलग ही सिस्टम काम करेगा जो अभी इनके वर्तमान में सिस्टम काम कर रहे हैं। इन्हें मुख्य एजुकेशन जो रहेगी उसमें शामिल नहीं किया गया है। ओके, तो याद रखिएगा मेडिकल और लॉ एजुकेशन को। यहाँ पर आपको बिल्कुल क्लियर कट दिखेगा ये भारतीय उच्चतर शिक्षा आयोग, ठीक है, नेशनल हायर एजुकेशन कमीशन, इसके अंतर्गत ये चार संस्थान आएँगे आपके। देख लेते हैं ना, national higher education regulatory counselling, ठीक है, ये क्या करेगा, जो उच्च शिक्षा है उसे रेगुलेट करेगा। अब शायद यूजीसी जो है इसकी भूमिका खत्म हो जाएगी फ्यूचर में। ओके, क्योंकि जब नवीन शिक्षा नीति में high national higher education regulatory counselling की बात की गई है तो यहाँ पर से आप समझ सकते हैं कि यूजीसी का अस्तित्व फ्यूचर में शायद ना रहे। जनरल एजुकेशन काउंसलिंग, जो जनरल शिक्षा होती है इसके लिए काउंसलिंग गठित की जाएगी, जिससे जनरल जो शिक्षा है उसको क्या हो सके, बढ़ावा मिल सके और वो जो सामान्य हमारी शिक्षा होती है, जो हमारे स्ट्रीम बेस्ड एजुकेशन होती है उसके साथ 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 बढ़ सके। हायर एजुकेशन ग्राउंड काउंसिल, ठीक है, ये क्या करेगा, जो हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूट रहेंगे, संस्थान रहेंगे, उन्हों उनको ग्रांट्स प्रोवाइड करेगा और उन्हें रेगुलेट करेगा। नेशनल एक्रेडिएशन काउंसिलिंग, ये क्या करेगा, एक्रेडिएशन करेगा नैक जो अभी है संस्थानों का, ठीक है, रैंकिंग दी जाती है। आप लोगों ने सुना होगा जो कॉलेजेस होते हैं, यूनिवर्सिटीज होती है, A ranking, A plus, A A plus, B ranking, B plus, ठीक है, बी माइनस, इस तरीके से इनकी कार्य क्षमता और क्रियान्वयन को सुधारने के लिए इनका मूल्यांकन भी किया जाता है। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में उच्च शिक्षा को क्रेडिट आधारित बनाने के लिए कौन सा गठन, कौन सा संगठन बनाए जाने का उल्लेख किया गया है? तो ये संगठन बनाया जाएगा एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट। क्या होता है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट? देखिए इसमें क्या होगा, जैसे आपने फर्स्ट ईयर में जो लिया, एडमिशन लिया है, ओके, उसके बाद क्या होता है, बच्चों को एजुकेशन उन्हें छोड़नी पड़ती है। यहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया आपको। फर्स्ट ईयर आपने कंप्लीट करा और कोई दिक्कत आ गई, ठीक है, आप एजुकेशन फर्स्ट ईयर के बाद कंप्लीट नहीं कर पाए, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पर क्या होता था, बच्चों का फर्स्ट ईयर कंप्लीट हुआ, बाकी दो साल वो कंप्लीट नहीं कर पाए तो जो उनका एक साल होता था वो भी बेकार हो जाता था, फिर वो दोबारा से शुरुआत नहीं कर पाते थे। लेकिन इस सिस्टम में अब ये एक अच्छी चीज़ की गई है कि फर्स्ट ईयर में आपको एक सर्टिफिकेट प्रदान किया जाएगा। अगर आप छोड़ते भी हैं तो जब आप फिर से शुरू करेंगे तो आप कहाँ से शुरू करेंगे, सेकंड लेवल से, सेकंड ईयर से ही शुरू करेंगे। सेकंड ईयर में आपको एडवांस डिप्लोमा प्रोवाइड किया जाएगा जब आप पास हो जाएंगे। थर्ड ईयर में आपको बैचलर डिग्री दी जाएगी, ठीक है, और फोर्थ ईयर में बैचलर विथ रिसर्च आपको डिग्री दी जाएगी। मतलब चारों ही स्टेजेस पे आपको किसी में भी फायदा नहीं होगा। ये आपके लिए, स्टूडेंट्स के लिए क्या होगी, क्रेडिट बैंक का काम करेगी। आप अगर बीच में एजुकेशन छोड़ते भी हैं तो भी आपके जो साल दिए हैं आपने वो खराब नहीं होंगे, ओके। और आपको एक certificate, advance diploma, bachelor degree और बैचलर विथ रिसर्च, ये डिग्रियां प्राप्त होने के बाद आप आगे जब भी शुरू करेंगे तो इसे इस डिप्लोमा एडवांस के साथ आप थर्ड ईयर कंप्लीट कर सकते हैं और थर्ड ईयर के बाद अगर आपको रिसर्च में जाना तो आप फोर्थ ईयर भी कर सकते हैं। इसे कभी भी छोड़ा जा सकता है और कभी भी आप उसमें एनरोलमेंट हो सकते हैं, ओके। तो इसे क्या कहा गया, मल्टी एंट्री और मल्टी एग्जिस्ट भी कहा गया है, ओके। तो याद रखिएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में अनुसंधान के लिए क्या प्रावधान किया गया है? राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन होगा, राष्ट्रीय अनुसंधान आयोग होगा, ए और बी दोनों होंगे। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा द नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट होगा, ओके, राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन होगा, ठीक है। ये यहाँ पर आपको बिल्कुल क्लियर कट लिखा है, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप आपको पूरा समझ में आ गई होगी। और यहाँ पर एक और चीज़ आपको कर देती हूँ, जो बोर्ड एग्जाम होते थे अब वो क्या होंगे, दो भागों में होंगे। पहले क्या होता था, आपका जो बोर्ड एग्जाम होता था ये एक बार में ही क्लियर हो जाते थे, ठीक है, छः या सात पेपर जो होते थे। अब ये क्या होंगे, दो भागों में कंप्लीट हुआ करेंगे। टेंथ और ट्वेल्थ के जो बोर्ड एग्जाम होते हैं इन्हें दो दो भागों में डिवाइड करके कंप्लीट कराया जाएगा, जिससे क्या होगा, जो बच्चे फेल होते हैं उस चीज़ को कम किया जा सकेगा। और एक राज्य विद्यालय प्राधिकरण का भी गठन किया जाएगा। राज्य विद्यालय प्राधिकरण जो नियामक रहेगा वो क्या करेगा, राज्यों पर जो शिक्षा व्यवस्था है उसको सही से लागू करने के लिए और उसकी निगरानी करने के लिए स्थापित किया जाएगा। क्या, राज्य विद्यालय प्राधिकरण नियामक की स्थापना की जाएगी। और जो व्यावसायिक शिक्षा होगी सिक्स्थ क्लास से, उसमें क्या किया जाएगा, सर्वाधिक फोकस किया जाएगा लोकल स्तर पर। ऐसा नहीं होगा कि आपको वोकेशनल एजुकेशन जो ले रहे हैं आप, आप बोलने लगे कि हमें तो कंप्यूटर में कोडिंग करना है, ऐसा नहीं है। अगर आपके क्षेत्र में मिट्टी के बर्तनों का निर्माण किया जा रहा है तो आपको वो सिखाया जाएगा। अगर लकड़ी के कुछ महत्वपूर्ण जैसे विश्व प्रसिद्ध चीज़ें बनाई जा रही हैं, चंदेरी की साड़ी हुई, मधुबनी पेंटिंग हुई, तो जो आपका लोकल व्यवसाय होगा उसी को आपकी व्यवसायिक शिक्षा का महत्वपूर्ण पार्ट बनाया जाएगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। एनसीईआरटी जो एनसीईआरटी है उसको एक प्रोग्राम शुरू किया जाएगा, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, और उसके द्वारा क्या होगा, उस करिकुलम को बोरिंग होने से बचाया जाएगा। आपका करिकुलम जो सिलेबस होगा वो क्या होना चाहिए, इंटरेस्टिंग होना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें इंक्लूड की गई हैं आपकी किसमें, जो एजुकेशन पॉलिसी है 2020 में। नवीन शिक्षा नीति के तहत कॉलेजों को कितने वक्त में चरणबद्ध तरीके से ऑटोनॉमस बनाने की बात कही गई। देखिए ये जो पॉइंट है ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसका राइट आंसर होगा पंद्रह सालों में। कितने सालों में? पंद्रह सालों में। देखिए इसकी बहुत ज़्यादा आलोचना ये हो रही है कि ऑटोनॉमस बनाया जाना। ऑटोनॉमस का मतलब आप समझते हैं, आप लोगों ने सुना होगा कि कुछ कॉलेज क्या होते हैं, ऑटोनॉमस होते हैं और कुछ कॉलेज एफिलेटेड होते हैं। ठीक है, तो यूनिवर्सिटी से आप मान्यता लेते हो, देन आप कॉलेज चलाते हो, तो उसे क्या बोलते हैं, एफिलेटेड होते हैं गवर्नमेंट के। ठीक है, यूनिवर्सिटी उन्हें एफिलेटेड करते हैं, तो जो यूनिवर्सिटी का सिस्टम होता है वो उस कॉलेज में लागू होता है। और ऑटोनॉमस जो कॉलेज होते हैं ये अपने स्वयं की कार्यप्रणाली निर्मित करते हैं और जो संसाधन होते हैं उनको ये खुद जनरेट करके अपना जो कॉलेज है वो चलाते हैं। तो ये ऑटोनॉमस किया जाएगा, मतलब धीरे धीरे जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं उन्हें क्या किया जाएगा, पंद्रह सालों में स्वतंत्र किया जाएगा सरकार के माध्यम से। ठीक है, जो सरकार पर डिपेंडेंसी है गवर्नमेंट कॉलेजों की उसको खत्म किया जाएगा और उन्हें ऑटोनॉमी दी जाएगी ताकि वो स्वयं अपने संसाधनों का विकास करें, स्वयं अपने कोर्स चलाएं और स्वयं अपनी कार्यप्रणाली कार्यप्रणाली को संचालित करें। तो ये क्या हो रहा है, शिक्षा का निजीकरण हो रहा है। आप लोग जानते हैं जो ऑटोनॉमस कॉलेज होते हैं उनकी फीस कितनी ज़्यादा होती है और उनके जो नियम होते हैं वो भी बच्चों पर क्या होते हैं, अननेसेसरी डाले जाते हैं। तो जो शिक्षा का इस तरीके से निजीकरण हो रहा है इसकी बहुत ज़्यादा आलोचना हो रही है। तो आपको यहाँ पर याद रखना है पंद्रह सालों में ऑटोनॉमस किया जाएगा। ठीक है, देखिए शिक्षा कैसी होगी, सामान्य शिक्षा होगी आपकी, अनुसंधान होगा, शैक्षिक ट्रेनिंग होगी और ऑटोनॉमस डिग्री। ये पंद्रह सालों में चार का जो स्तर हैं इनको कंप्लीट किया जाएगा कॉलेजों को। और क्या करने के लिए ऑटोनॉमस। सामान्य शिक्षा कॉलेज अपना खुद का करिकुलम डिसाइड करेंगे, अनुसंधान जो होगा वो अपना डिसाइड करेंगे, शिक्षकों की ट्रेनिंग का काम करेंगे और ऑटोनॉमस डिग्री कॉलेज को क्या कर दिया जाएगा, छोड़ दिया जाएगा। मतलब सरकार से या जो सरकारी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनसे वो अलग हो सकते हैं। ये दोनों चीज़ डिपेंड करती है, या तो वो अलग होना चाहते हैं या फिर वो नहीं होना चाहते, ये कॉलेजों पे छोड़ा गया है। ओके, जो आदित्य नारायण मिश्रा हैं, फेडरेशन ऑफ Central University Teachers Association. उन्होंने कॉलेजों के ऑटोनोमेशन जो है, ऑटोनोमस जो हो रहे हैं, इस चीज़ के लिए उन्होंने क्या किया है, विरोध किया है और इस नीति को क्या बोला है, गलत बताया है। तो आप इनका नाम भी याद रखेंगे, Federation of Central University Teacher Association, Aditya Narayan Mishra. Okay, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत संस्कृत और भारतीय भाषाओं के लिए निम्न में से कौन सा संस्थान स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा आई I L I, ठीक है, आई I L I स्थापित किया जाएगा, Indian Institute of Translation and Interpretation, ठीक है। जो भारतीय भाषाएं हैं या संस्कृत है उनके लिए अब अलग से एक इंस्टीट्यूशंस स्थापित किए जाएंगे। जैसे आईआईटी होती है अलग अलग शहरों में, वैसे ही अब आईआईएलटी होंगे। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे, इसीलिए मैंने इंस्टीट्यूशंस का नाम अलग से लिख दिया है। ओके फ्रेंड्स, पूरी कोशिश रही मेरी कि आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए और I hope आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। Thanks for watching.